हेलो, नमस्ते। आज मैं बहुत ही सिंपल easy lunch recipe लाई हूँ। ये घर में कोई गेस्ट आ जाए तो भी आप बना सकते हैं या डेली रूटीन में कुछ अलग खाने का मन करे तो ये लंच में आप बना सकते हैं। बहुत ही इजी है, बहुत ही टेस्टी एंड डिलीशियस ये बनता है। तो आज मैंने matar pulao और makhana tadka बनने बनाया है। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी बनी है। तो आप भी ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और काफ़ी कम समय में ये बनकर रेडी हो जाता है। तो अगर कोई आता है तो फटाफट आप ये बनाकर उन्हें खिला सकते हैं या कुछ डेली रूटीन का खाना कुछ अलग तरीके से इस तरह से बनाकर आप खा सकते हैं। इसके साथ मैंने पापड़ और सैलेड सर्व किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। तो बहुत ही जल्दी बनने वाला है। इसके लिए मैंने एक मैंने बड़ा सा बर्तन ले लिया इस तरह से। उसमें हम घी को गर्म कर लेंगे। मैंने इसमें लगभग दो चम्मच मैंने इसमें घी यूज किया। आप चाहे तो रिफाइन से बना सकते हैं, पर घी से फ्लेवर पुलाव का बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए मैंने घी यूज किया है। अब इसमें मैं थोड़े से स्पाइसेस ऐड करूँगी। मैंने हाफ स्पून जीरा, एक इलायची, लौंग मैंने यूज किया है। उसके बाद इसमें हम एक बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। आप मेरी वीडियो देख रही है, अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, शेयर करें, कमेंट करें। अब इसमें हमें ऐड करना है, इसमें हम थोड़ा सा काजू किशमिश ऐड करेंगे। इनको भी हल्का रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा इसमें मैंने हाफ कटोरी मैंने मटर यूज किया है। ये matar pulao है तो बिना मटर का ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। मेरी बेटी को बहुत ही पसंद है, तो आप भी अपने बच्चों को इस तरह से बनाकर खिला सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है इस तरह से खाने में और बहुत ही अच्छी रेसिपी है, इजी है। अब इसमें नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर लीजिए। उसके बाद मैंने इसमें बासमती राइस यूज की है पुलाव के लिए। तो उसे मैंने धोकर उसे कम से कम आप एक घंटे के लिए, आधे से एक घंटे के लिए छोड़ दीजिए। वो फूल जाते हैं तो उसकी राइस जो पुलाव हम बनाएंगे वो बहुत ही अच्छी बनकर रेडी होती है। तो इसका लगभग मैंने दो से तीन मिनट इसे रोस्ट कर लिया है। अब इसमें एक कटोरी मैंने राइस ली है, इसे धो दिया है मैंने अच्छे से और इसे मैंने थोड़ा सा सोक करने के लिए छोड़ दिया था। तब जाकर हमारा ये जो पुलाव हो या बिरयानी, तब जाकर बहुत ही अच्छी बनती है आपकी। इस चीज़ का ध्यान रखें। अब इन्हें कंटिन्यू चला लें, थोड़ी देर हल्का सा रोस्ट कर लें। उसके बाद जितना आपने राइस लिया है उसके डबल लगभग इसमें आपको पानी डाल देना है। तो मैंने एक कटोरी लिया है तो मैं इसमें दो कटोरी इसमें पानी ऐड करूँगी। और मैंने इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी डाला है, लगभग दो से तीन चम्मच, क्योंकि इसमें हमने जो मटर यूज किया है उसके लिए मैंने दो से तीन चम्मच एक्स्ट्रा इसमें पानी यूज किया है। अब इसे लो टू लो फ्लेम पर आप इसे कम से कम दस से पंद्रह मिनट में ये बनकर रेडी हो जाता है। तो बीच बीच में चेक करें और इसे हम ढककर छोड़ देंगे। चलिए हम दूसरी रेसिपी देखें। ये हमारी बन चुकी है।
देखिए कितनी अच्छी हमारी ये खिली खिली बनी है। चलिए हम दूसरी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मखाना का रायता हम बनाएँगे। ये बहुत ही यम्मी एंड डिलीशियस बनता है। शादी वगैरह पार्टी में आपने खाया होगा, बहुत ही अच्छी बनती है ये। लगभग मैंने इसमें तेल ले लिया है दो चम्मच, उसमें मैंने स्पाइसेस डाल दिए, खड़े मसाले, मिर्च, गोलकी, जीरा, लाल मिर्च, तेज पत्ता, फिर मैंने इसमें बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक, हरी मिर्च, लहसुन, इन सबको हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। कम, कम से कम दो से तीन मिनट इसे हमें रोस्ट कर लेना है। रोस्ट कर लेने से सभी मसालों का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। उसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा हींग डाला। हींग डालने से बहुत ही अच्छा दाल का फ्लेवर बढ़ जाता है तड़के का। अब इसमें हम स्पाइसेस यूज़ करेंगे। तो मैंने रेड चिल्ली और मैंने इसमें हल्दी पाउडर हाफ स्पून, इसमें थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा गोलकी जीरा पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर हाफ स्पून मैंने सब कुछ यूज किया है। अगर आप चाहें तो इसमें स्पाइसेस कम कर सकते हैं, पर ये सब स्पाइसेस डालने पे बिल्कुल आपको ये पार्टी का खाना लगेगा। बहुत ही यम्मी लगता है ये खाने में। ऐसे नमक स्वाद के अनुसार डाल दीजिए। अब इसके बाद इसमें मैंने दो बारीक कटे हुए टमाटर डाले हैं। इन सबको हम थोड़ी सा रोस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो ये रोटी पराठा के साथ भी खा सकते हैं या फिर बाटी के साथ भी खा सकते हैं, तो बहुत ही अच्छी बनती है। इसके बाद मैंने एक कटोरी इसमें मखाना यूज किया है। ये रोस्टेड मखाना हल्का सा मैंने रोस्ट करके डाला है। अब इसके बाद मैंने एक कटोरी मैंने दाल को दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। इस तरह से दाल बनाने से जो हमारा तड़का बनता है बहुत ही अच्छा सॉफ्ट बनकर रेडी होता है और उसका स्वाद दुगुना बढ़ जाता है और बहुत ही जल्दी ये गल कर तैयार हो जाता है। अब इसमें हम पानी डालकर इसे हम कम से कम तीन से चार सीटी लगा देंगे। तो इसमें थोड़ा सा मैंने धनिया के पत्ते डाले हैं। अब इसे हम बंद करके तीन से चार सीटी लगा देंगे। देखिए हमारा ये तड़का भी बनकर रेडी हो चुका है। तो बहुत ही जल्दी बनने वाला ये रेसिपी। इसमें मैंने एक अलग सा ट्विस्ट दिया, इसके लिए हम तड़का तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने दो चम्मच घी को गर्म कर लिया, उसमें मैंने हाफ स्पून कश्मीरी लाल मिर्च डाली है। आप ढाबे में देखेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से उनके बहुत अच्छे कलर आते हैं। तो इस तरह से आप बनाएं तो बहुत ही अच्छा कलर और फ्लेवर दोनों इन्हेंस होता है। अब आप देखिए राइस हमारी कितनी अच्छी बनी है। चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो देखिए कितनी खिली खिली बनी है। तो अगर इस तरह आप बनाते हैं डेली रूटीन का खाना तो वो भी बहुत ही टेस्टी बनेगा। सभी कोई मांग मांग कर खाएंगे, उन्हें बहुत ही पसंद आएगा। तो ज़रूर इस तरह से बनाएं, खाएं और इंजॉय करें। और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें चैनल को। And thank you so much मेरी वीडियो वॉच करने के लिए एंड सपोर्ट करने के लिए जिन्होंने किया है और जिन्होंने नहीं किया है प्लीज़ सपोर्ट करें। Thank you so much, thank you.